हेलो दोस्तों, welcome free Circuit Lab में स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग रिपेयर करेंगे एक battery charger. ये एक sprayer machine का battery charger है जो खेत में स्प्रे करने वाली मशीन होती है। तो इसका जो कवर है इसी में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन मिल सकती है कि इसके अंदर क्या हुआ है। कवर को खोलेंगे तो पहले ही देखिए यहाँ पर एक बर्निंग मार्क्स दिखा, मतलब कि यहाँ पर कुछ बर्न हुआ है। तो ये कहाँ पर था? ये बिल्कुल इस डायोड के ऊपर था। तो इस डायोड को हमें चेक करना पड़ेगा। और इसके नीचे अभी कुछ नहीं मिल रहा है, यहाँ पर कुछ पानी वगैरह दिख रहा है एनीवे। और इसके अंदर देखिए, देखने से ही पता चलेगा पहले ही ये जो कैपेसिटर है ये फूली हुई है। तो अब हमें ऑब्वियस रीज़न पता चल रहा है कि ये डायोड ख़राब हो गया, इस वजह से कैपेसिटर भी ख़राब हुआ है। अब यहाँ पर देखिए जो डायोड की जो ट्रैक है वो भी यहाँ पर उखड़ गया है। तो यहाँ पर कंपनी ने फ्यूज नहीं दिया, तो फ्यूज के बदले ये जो ट्रैक है इसको पतला कर दिया, तो ये ट्रैक ही उड़ेगा, फ्यूज का काम करेगा। इसका मतलब सही से हमें ये मिलता है कि यहाँ पर डायोड वगैरह कुछ शॉर्ट हो गया होगा या फिर यहाँ पर कुछ शॉर्ट हुआ होगा ट्रांजिस्टर में, जिसके कारण ये डायोड वगैरह ख़राब हो गया है। देखेंगे आगे, उससे पहले हम लोग देख लेते हैं इसमें और क्या क्या है। और देखिए यहाँ पर इस साइड में कोई भी आईसी चिप हमें देखने को नहीं मिल रहा है, ऊपर में भी नहीं। तो ये आईसी चिप से SMPS नहीं चलता है, यहाँ पर कोई ट्रांजिस्टर ट्रांजिस्टर लॉजिक से ही चलता है। तो यहाँ पर एक मॉसफेट है और यहाँ पर ट्रांजिस्टर है, कुछ कैपेसिटर और एडिशनल कुछ सर्किटरी है, उसी से चल जाती है SMPS। ये जो सेकेंडरी साइड है जहाँ पर बैटरी का तार निकल रहा है, इस साइड में आईसी मिल रहा है। भाई ये अजीब बात है, इस साइड में होना चाहिए प्राइमरी में, लेकिन नहीं, यहाँ पर सेकेंडरी में आईसी मिल रहा है। ये बैटरी का जो वोल्टेज है उसको मापता है, बैटरी में कितना करंट जा रहा है उसको मापता है, और वो इस तरफ जो इन्फॉर्मेशन है वो पहुँचाता है इस ऑप्टो कपलर के द्वारा। इस तरफ ये ऑप्टो कपलर की एक एलईडी रहती है और इस तरफ एक ट्रांजिस्टर रहती है, ऑप्टो कपलर के अंदर ही रहती है ये। इन दोनों में कोई भी इलेक्ट्रिकल कनेक्शन नहीं रहती है, जस्ट एलईडी जलता है, ट्रांजिस्टर एक्टिवेट होता है एलडीआर जैसा। तो यहाँ पर ये जो आईसी है ये कुछ एरर सिग्नल अगर डेवलप हुआ, मतलब अगर बैटरी फुल चार्ज हो गया या फिर बैटरी में करंट ओवर करंट जा रही है, इस तरह की कोई भी एरर मैसेज यहाँ पर आया तो ये एरर सिग्नल को इस तरफ भेजता है, इन एलईडी को जला देता है ये। तो ये एलईडी जलने से क्या होता है, इस तरफ जो ट्रांजिस्टर है वो दोनों पिन एक साथ कनेक्ट हो जाती है और यहाँ पर जो सर्किट है इसमें करंट लिमिट हो जाती है। दोस्तों इस तरफ जो सर्किटरी है ये काफ़ी काम आ सकती है, कोई भी सप्लाई के साथ इस वाली सर्किटरी को अगर लगा देते हैं तो वो सप्लाई एक battery charger बन जाएगी। तो इसलिए मैं इस सर्किट का जो डायग्राम है उसको मैं यहाँ से निकालूंगा, ड्रॉ करूंगा, उसके बाद इसके बारे में वीडियो बनाऊंगा। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना, वीडियो बन गया तो डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो चलिए फास्ट टेस्ट करेंगे ये सब चार डायोड को। यहाँ पर हमें बर्निंग मार्क्स दिखा था ऊपर में, ये देखिए ये दोनों में बीप दे रहा है, बाकी दोनों में नहीं दे रहा है। मतलब कि ये दोनों डायोड शॉर्ट हो चुका है और इसी के कारण जो है ये कैपेसिटर के अंदर एसी चला गया। ये कैपेसिटर डीसी फिल्टर करने के लिए लगा हुआ है और इसके अंदर अगर एसी शॉर्ट हो जाती है, मतलब कि इसमें जो पॉजिटिव नेगेटिव है एसी की, तो पॉजिटिव नेगेटिव बदलता रहता है, तो इसका उल्टा पोलैरिटी में वोल्टेज इसको मिल गया, इसलिए ये फूल गया। थोड़ी देर में ये ब्लास्ट होता, लेकिन उसके बीच ये जो ट्रैक है ये काट गया और इसको बचा लिया। एनीवे तो इसको हमें रिप्लेस करना पड़ेगा और डायोड दोनों को रिप्लेस करके देखते हैं ये चालू होता है या फिर नहीं। तो दोस्तों ये था 4.7 माइक्रो 400 वोल्ट की। तो मेरे पास 400 वोल्ट 10 450 वोल्ट 10 माइक्रो की है, इसको मैं लगा दूंगा। ज़्यादा माइक्रोफैराड तो बेहतर है, अगर कम माइक्रोफैराड है तो हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम दिख सकती है। अगर इसमें ज़्यादा लोड दिया जाए तब इसका जो वोल्टेज है वो फ्लक्चुएट कर सकती है, लेकिन अगर ज़्यादा माइक्रोफैराड लगाए तो बेहतर होगा। एनीवे इसको मैं 10 माइक्रोफैराड से रिप्लेस कर दूंगा। पॉजिटिव नेगेटिव आपको ध्यान रखना होगा, पॉजिटिव नेगेटिव में गलत करेंगे तो ये थोड़ी देर में ख़राब हो जाएगा। ये देखिए नेगेटिव का साइन इस तरफ दिया हुआ है और आप खोलने के टाइम याद रखना किस तरफ नेगेटिव था। ये जो कैपेसिटर का नेगेटिव होता है ये, नहीं तो पॉजिटिव नेगेटिव गलत कर दिया तो ये फिर से उड़ेगा। तो इस तरह के कैपेसिटर आपको दूसरा सप्लाई से भी मिल सकता है और दुकान में तो मिल ही जाएगा अगर अच्छा दुकान है तो। लेकिन यहाँ पर वोल्टेज की बात आपको ध्यान रखना होगा। यहाँ पर 400 वोल्ट की कैपेसिटर था, मैंने 450 लगा रहा हूँ, ज़्यादा है तो कोई दिक्कत नहीं है। अगर कम वोल्टेज की लगाते हैं जैसे 250 वोल्ट या फिर कम वोल्टेज 25 वोल्ट 30 वोल्ट का लगा देते हैं तो ये उड़ जाएगा, क्योंकि इसमें वोल्टेज ज़्यादा आ जाएगी तब। ये एक नंबर की डायोड और तीन नंबर की डायोड ख़राब है, इनको रिप्लेस कर देंगे। दोस्तों ये डायोड एसएमडी है तो एसएमडी मशीन यूज़ करने से बेहतर होगा, लेकिन मैं ये यूज़ नहीं करूँगा, सोल्डरिंग आयरन से ही करके दिखाऊंगा आपको। तो इसमें आपको पेस्ट लगा देना होगा, उसके बाद आपको दो साइड से हीट करना होगा तो ही ये निकल जाएगा। एनीवे देखते हैं ट्राई करके। ये देखिए निकल गया और दूसरा को भी निकाल देते हैं ऐसे ही। तो इसमें पेस्ट नहीं लगा है, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा दिक्कत आ सकती है निकलने में। ओके, दोनों ही डायोड निकल गया। अब यहाँ पर दो डायोड लगा देंगे, दो नॉर्मल डायोड भी चलेगा। दोस्तों ये सब एसएमडी डायोड है, इसका कोड है एम सेवन। तो एम सेवन डायोड का रिप्लेसमेंट होता है चार हज़ार सात डायोड। हालांकि कोई भी चार्जर में जो इनपुट साइड में डायोड लगती है, जहाँ पर एसी इनपुट होता है, उसी से डायोड खोल के आप लगा सकते हैं। वहाँ पर चार हज़ार सात ही होते हैं ज़्यादातर टाइम में। तो यहाँ पर देखिए प्लस माइनस के ध्यान रखना होगा। यहाँ पर एक साइड में आपको ज़्यादा दाग मिल रहा है तो इस साइड में आपका जो इस डायोड का ये वाला सिल्वर साइड होगा, तो ये उसके साथ करस्पॉन्डिंग होता है। तो इसका पॉजिटिव होता है ये वाला साइड ब्लैक वाला, और नेगेटिव होता है ये वाइट वाला साइड। तो कुछ मिस्त्री लोग बोलते हैं कि ये पॉजिटिव है ये वाला सफ़ेद साइड, लेकिन ये नहीं होता है क्योंकि इस साइड से पॉजिटिव निकलता है, मतलब पॉजिटिव नहीं हो गया ये डायोड का पॉजिटिव साइड ये है पी साइड, ये है N side, P N junction diode होता है ये। एनीवे ओके, हो गया काम, काफ़ी टेरिबल सोल्डरिंग कर दिया। एनीवे, अब एक फ्यूज बनाना होगा एक पतला तार से, तो इस तार से मैं यहाँ पर फ्यूज को रिप्लेस कर दूंगा। ओके, फ्यूज भी रिप्लेस हो गया। अब यहाँ पर पावर देने की बारी है। फर्स्ट टाइम पावर देने के लिए हम सीरीज लैंप का यूज़ करेंगे। तो ये जो एसी लाइन आता है लाइव न्यूट्रल, एक जाएगा आपका बल्ब के थ्रू और एक डायरेक्ट जाएगा। तो इसमें क्या होगा, अगर इसमें अभी भी शॉर्टिंग है तो ये बल्ब जलेगी और कोई प्रॉब्लम इसमें नहीं होगी और कुछ अलग कंपोनेंट ख़राब नहीं होगी इससे। ओके, अब इस प्लग को संभाल के रखना है, ये यहाँ से जुड़ा है तो इसमें हाथ लगने से भी करंट लग सकती है। पावर दे देते हैं। अब देखिए ये लाइट जल चुका है, मतलब कि ये चार्जर अभी सही हो चुका है। अब हम लोग आसानी से सीरीज लैंप को हटा के डायरेक्ट पावर दे सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब देखिए इसमें 12 वोल्ट भी आ चुका है, 13.7 वोल्ट है ये बैटरी की जो ओपन सर्किट वोल्टेज। एक बैटरी को चार्ज करने के लिए इतना वोल्ट की ज़रूरत होती है। तो लोग बोलते हैं 12 वोल्ट एडाप्टर से बैटरी चार्ज करके दिखाया जाता है, कंप्यूटर के 12 वोल्ट सप्लाई से चार्ज करके दिखाया जाता है। ये सब वीडियो गलत है, इसमें ओनली 20-30% ही चार्ज होगा। फुल चार्ज करने के लिए 13.7 वोल्ट की ज़रूरत होती है या फिर 14 वोल्ट जैसा। मैंने एक वीडियो बनाया था जिसमें एक कंप्यूटर के SMPS की 12 वोल्ट लाइन को हैक करके 14 वोल्ट किया था। उसमें क्या होगा, एक कार की बैटरी भी चार्ज हो पाएगी, 10 एम्पियर 15 एम्पियर तक करंट दे सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा एक battery charger है, तो इसका वीडियो आप जरूर देखना, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स में बताएं। अगर ये वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल का वीडियोज़ देखिए। Thank you for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।